हेलो डियर स्टूडेंट्स हाव आर यू दिस इज नीरा सार एंड विलकम टो यू माइ यूटूब चैनल हन्सवानी एजू केस्नल एकेड़ी जैसा कि आप लोग जानते हैं मैं अपने इस यूटूब चैनल पर आप लोग को इंग्लिस पढ़ाता हूं आज इंग्लिस में यूपी जूनियर एड़ेड हाई स्कूल में जो क्या है वेकेंसी आयें प्रधाना ध्यापक और सहाय का ध्यापक के लिए उसमें भी पूछे जाने के संभावना है तो इसमें जो इंपॉर्टन कोस्टन मुझे लग रहे हैं उसको साल करूंगा आप लोग को बताऊंग जो हम लोग का टॉपिक है उसमें है तो चलिए यह अब मैं टॉपिक स्टार्ट करता हूं आप लोग वीडियो वी जिसे की आप लोग को अच्छे से समझ में आए तो देखे हम लोगों का पहला question है वाट लेंग्वेज डिट दा एंगल एंग्लो सेक्शन स्पीक यानि एंग्लो सेंग्शन कौन सा लेंग्वेज बोलते थे option है हम लोगों का Old English, Middle English, French, Hebrew तो जो हम लोगों का answer है वो क्या है Anglosanxions जो है बोलते थे वो Old English बोलते थे Old English Old English जो है Anglosanxions बोलते थे अब Old English क्या था? Old English यानि पुराज इंग्वेज एंग्वेज एक तरह की जो है ट्राइप थी जो की प्राया इग्लैंड में आए थे तो यह लोग जो ओल्ड इंग्लिज का यूज करते थे बोलने में सब्सक्राइब का? इंग्लिज लेंग्वेज के फार्दर के रुप में कौन जाना जाता है? ऑप्शन है हम लोगों का जफ्री स्वातर, सर्थार्मस मोरे, विल्यम टेंडल, मैग क्लिप तो आप लोगों को बताना है कि कौन जाना जाता है तो इंग्लिस फादर के रुप में हम लोग जिसे जानते हैं ओ है जॉफ्री सॉसर कौन है जॉफ्रे सॉसर को जो है हम लोग एंग्लो स्वारी इंग्लिस फादर के रुप में जानते हैं next question अब हम लोग आगे बढ़ते हैं प्यारे बुच्चों तो मिलता है आप लोगों का दा अल्टिमेट और वर्जिस ऑफ दा इंग्लिश लेंगवेज लाइइन विच लेंगवेज फैमली से बिलोंग करता है उसी तरह से इंग्लिश किस फैमली से बिलोंग करता है है अब सल सभरे इंडथीघ्ट आंग्यों करते इंडं यूरोपony ने का बिテीस तो किसे बिलोंग करता है इंड़ोंग इंस जो है इंडो इंक्राइब का भासा है रिए अभी निव बहासा है जिसको मतलब बनाया था जो तो हाली में उत्पत्य हुई थी जो कि प्राया जो इन कुछ पार्ट एर्सिया के डेस में बोले जाते हैं जिनसे इसके वर्ड्स लिया गया था और यूरोप में जैसे ख्रेंच है लाइटरी लेंग्वेज है इन सबसे लिया गया था ओके नेटर है हम लोग का वढट वाऑज दाद अदं नेम आप उल्ड इंग्लीज हमको दूसरा नाम रहेernा है और सभावस vorher मीडिल इइजिस मेंगलो सेंग्शनक्षां सेटी नॉल्मन नॉर्मन तो हम लोगे जो है ओल्ड इइजीस को हम लोग जो है जानते हैं वो Anglo Sanction के नाम से जानते है, Old English का मतलब क्या है? Anglo Sanction, Anglo Sanction, Anglo Sanction, आप लोगों को मैंने पहले बता है, Sanction एक प्राकिट पैस थी, जो इगलेंड में आकर बस गए थी, यहीं लोग जो है क्या करते थे, Old English बोलते थे, इसलिए जो Old English को Anglo Sanction Language के भी नाम से जाना जाता बह लोगों का, during Middle English period, many words were borrowed from which two language, Middle English period, जो English language का मध्य दौर था, उसमें बहुत सारे सब्द ऐसे थे, जो दूसरे भासाओं से लिए गए थे, जिनमें से दो भासाओं मुख्य थी, उनमें से जो उनका नाम बताना है, आप सा नहीं देखे, जन्तिक, जर्मन, उर्दु एंड, एरोक्विल, इसाओं, लेतिन एंड फ्रेंच, तो जो दो भासा थी, जिस से प्राया जो है, इंगलिश के सम्त लिए गए थे, वो हम लोगों का था लेतिन एंड फ्रेंच, लेतिन एंड फ्रेंच, Latin and French language से maximum English के वर्स क्या थे लिए गए हैं समझ में नेफ्ट है क्या प्यारे बच्चों नेफ्ट है दूरिंग दा इलजाबेथर पीरियर्स दा इंग्लिश लेंग्वेश कंसीडर्ड मॉनली यानि इलजाबेथ आप लोग जब इंग्लिश लिटरेचर पड़ोगे तो इंग्लिश में बने हुए है फिर क्या वालता को से लेंटर्स होते इसको बताना है कितने लेंटर्स में इंग्लिस में कितने लेटर्स होते थे ऋफिव्सन है 25 रेटर कोन 20 सीष्ञ लेटर टो क्या है 24 रेटर देखे-व्सी क्या है जो है 24 लेटर से ही गुआ करते थे ओके नेफ्ट आम लोगों का प्यारे बच्चों को सबसे जाता अगर देखा जाए तो प्यारे बच्चों फ्रेंच लेंगविज ही एक ऐसा लेंगविज था क्या है इस लेंगुज हैं देखात से त्रस्प्र हीт डाइलेक्स, फोर में डाइलेक्स, तु में डाइलेक्स, नो पर्टिकुलर डाइलेक्स, यानि ओल्ड इंगलिस में कितने डाइलेक्स हैं, तो जो ओल्ड इंगलिस में जो डाइलेक्स हैं, वह हम लोगों फोर में डाइलेक्स हैं, कितने डाइलेक्स हैं, फोर, फोर डाइलेक रहें डी आई एक यली सीटी एस डाइलेप्स ओके फोर डाइलेप्स रहें इंग्लिस लाइनवेज में समझ में करें बच्चों ने शामलों का जो कोस्टिन है ओ है देखिए कि in 9th century who proposed the primary education be taught in English 9th century में आर्था 9th सदी में किसे ने ये सुझाओ दिया था कि primary मतलब education आर्था प्राजमिक सिच्छा अंग्रेजी में होना चाहिए 9th century में कौन ऐसा वे पिता जिसने ये सुझाओ दिया कि क्या था जो primary education होता है वो English में होना चाहिए option है हम लोगों का केब डॉन गिंग अल्फ्रेड दा ग्रेड लॉंग मैं डॉक्टर जॉंसन तो कौन था तक किंग अल्फ्रेड दा ग्रेड ते इन्होंने जो है सबसे पारिस सुझाओ दिया 90 सेंचुरी में कि क्या है इंग्लिश लेंग्वेज क्या होना चाहिए इंग्लिश लेंग्वेज में ही primary education होना चाहिए जिससे की अच्छे से बच्चों को समझ में आए क्लियर नेस्ट आम लोगों का नेस्ट कोश्चन है वू वाज दा फर्स्ट किंग टू एड्डेस पार्ला राजा था फर्स्ट किंग था जिसने पार्लियमेंट को अर्था संसथ में इंग्लिस में संबोधन किया यहीं इंग्लिउस में भासण देने वाला फाला किंग कौन था ऑप्समें एडवरड हर्ट अडवर्ड4 तो कौन है एडवर्ण 3 समझ में आये क STOP जो एडवर्ड एडी डवर्ड एडवर्ड थर्ड जो है क्या थे पहले ही ऐसे राजा हैं जिन्होंने पार्लियमेंट में इंग्लिज में संबोधन दिया था यह सब बहुत इंपॉर्टन कोसेंस हैं जब आप पूरे वीडियो में बने रहेंगे तो भी आप लोगों को अच् जासीन की की कौसेप्ट ब Gesetzentwurf एडएटू एडएट टू वर्ड्स कीवर्ड आइबार्थ जो आफ्ली मौ्र्ड पीडे तब उस में सब्दो के लिए अर्था वर्ड lunar इंग्लिज में कोंशा सब्दों के लिए वर्ड के लिए क्वहःकों सा सुझावव सचाह था अफरे घर तो जो हम लोगों का एंसर है वो क्या है साइलेंट बी साइलेंट बी अर्था क्या था अर्ली इंग्लिस इंग्लिस मॉडन पीरियड में जो इंग्लिस मॉडन अर्ली पीयड था उसमें बी पो aún के रूपमें बताय जैसे बी-इ-विटी होता है यहाँ यहांँ पर बीन को नहीं बोला जाता है, यह जो बी साइलेंट रहता है, और डौोड बोला जाता है, इसी तरा से बी साइलेंट कोा जो है, अर्ली मौडल इंग्ल्स पीरियेट में मांतु दिया गया, नेस्ट जो है? वो क्या है? अर्ली इस एक्सवेट फारा मिनन बहुत इंपर्टेन चीज़ है बताने जा रहा हूं कि देखिए कोस्टन है अर्ली मॉडर्ण इंग्लिस है डाइस सेकेंड पर्सन पर्सनल प्रोनौम यानि जो पुराना मॉडर्ण इंग्लिस पीरियड था उसमें सेकेंड पर्सन के प्रोनौम कौंस कितने थे बताना है आप्सन आए टू थ्री वन फोर टू थ्री वन फोर समझ में है तो सेकेंड पर्सन का प्रोनौम कितना था पुराने इंग्लिस में जो पुराना मॉडर्ण इंग्लिस था तो तो क्या है वह है तू कहुंसा है तू कि आप देखते होंगे अगर ग्रामाद पढ़ते हो स्वाई है रिटलेसर पढ़ते होंगे को आप देखते होंगे टी एच ओ यू आता है और एक आता य य य य दाउ और य यही दो वर्ड्स थे जो क्या थे अगली इंगलिस में में U के रूप में करते हैं प्रudma में यह यूल रहता था ओर आ हमारा स्ट Iraqा मॉर्डर में क्या हो गया है इस सब समाथ को गए है सित्थ हम लोग यू यू का यू नटाsın यही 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 बाद में यू बन गया यही यह बाद में क्या बन गया यू बन गया इसका जो इसके साथ अपने के पजेशन के रुप में यू जो होता था और यूर यूरस था अब्जेक्टिव केस यू ही था इसका अब्जेक्टिव केस यू था और इसका जो और इंफेंट सब्सक्राइब कर दिया गया है समझ मैं है अब देख लीजे नेस्ट को से यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है इसी को से रिलेटेड़ है दा अब्जेक्टिव फॉर्म आफ वाई-ई वाज अभी मैंने बताया है वाई-ई अर्था यह जो वाई-ई लिखा है जिसको मैंने बत अभी मैंने आप लोगों को बताए वाई-ई-ई इसका जो ऑब्जेक्ट होता था ओब्जेक्ट हम लोगों का यू होता था इसका प्जेक्टिव केस्ट तो यू था और इसके साथ जो रिफ्लेक्सिव केस्ट था यूर्सिल्फ यूर्सिल्फ और यूर्सिल्फ से यूज ह होता था समझ मैं तो क्या है यू सही है नेक्ट है किस लेक्वित इनडो-ईरान फैमली जर्मान इंडो फैमली अभी मैंने सुरू में भी मताया था देखना जब तो तो अधर देखा जाए तो हमारा इंगिज लेंगवज जो है इंडो यूरोपियन फैमली से बिलघ करता है किस पैसे इंडो ऊे इंडो यूरोपियन आप लोग देखें। हमाँ लोग ग्रामर भी अगर पढ़ते हैं, तो ग्रामर के कन स्पोक्इक करते हैं, ब्लोग करते हैं कुछ वॉर्ट्स व decía कुछ रूल्स ब्लोग करते हैं, amazon अब्यायी। पॉच है..? घंगिय कोस्जेलai और वन हें टू कंट्रीज वन हेंड़ेड़ पॉर कंट्रीज वन हेंड़ेड़ एट कंट्रीज प्राथ्मिक लेंग्वेज के रूप में कितने देशों में बोला जाता है तो क्या है एक सो चार देशों में बोला जाता है बच्चों वन हेंड़ेड़ पॉर कंट्रीज में प्राइंडरी लेंग्वेज के रूप में बोला जाता है समझने हैं वन हेंड़ेड़ पॉर कंट्रीज में प्राइंडरी लेंग्वेज के रूप में इंग्लिस बोला जाता है next question है हम लोगों का who is the father of modern English grammar father of modern English grammar बताना है यानि modern English grammar के फादर कौन है option है हम लोगों का लिंडली मुरे, dr. जॉंसन, jay long, john lily एक बाद फिर से option सुनें लिंडली मुरे, dr. जॉंसन, jay long, john lily modern English grammar के फादर कौन है, तो जो हम लोगों का answer सही है वो क्या है, लिंडली मुरे, l-i-n-d-l-e-y, l-e-y, e-y, m-u, r-r-a-y, r-r-a-y, लिंडली मुरे, यह जो है modern English grammar के फादर माने जाते हैं next question है प्यारी बच्चों देखे स्वारी माब करिएगा, इसी के साथ साथ प्यारी बच्चों, हम लोगों का जो English literature है, स्वारी, English language है, English language से संबंधित, जो महत्पूर प्रसुन थे, समाथ होते हैं, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को समाज में आया होगा, आप लोग जुरूर अपना प्रत्रिया दीजे, कमेंट करके कि कैसा लगा, मिलते हैं अगले वीडियो में तब तद के लिए, थैंक यू, वेरी माच